जब बंगाल का गवर्नर जनरल लॉर्ड कार्नवालिस बन करके आता है तो उसके समक्ष चुनौती होती है कि वो भू राजस्व व्यवस्था को व्यवस्थित करे और उसको स्पेशली इन सब कार्यों के लिए भेजा गया था। तो कार्नवालिस के समय से ही अंग्रेजों की एक व्यवस्थित भू राजस्व व्यवस्था भारत में देखने को मिलती है। तो भारत में अंग्रेजों ने तीन प्रकार की भू राजस्व व्यवस्थाओं को लागू किया था, जिनमें से एक है कार्नवालिस की स्थाई बंदोबस्त, दूसरी है रैयतवाड़ी व्यवस्था, तीसरी है महालवाड़ी व्यवस्था। तो इन तीनों ही व्यवस्थाओं के द्वारा अंग्रेज भारत में भू राजस्व वसूल करते थे। अच्छा, यहां पर एक शब्द बार बार आ रहा है भू राजस्व, इसको समझ लेते हैं। वैसे तो समझने लायक कोई चीज है नहीं। भू राजस्व कई सारे लोगों को मालूम नहीं होगा। भू राजस्व का मतलब होता है भूमि से प्राप्त राजस्व, भूमि से प्राप्त होने वाली आय। देखो, जो किसान खेती करता है, जिस खेत में वो खेती करता है, उस खेत में खेती करने के लिए उसको उस समय के जो राजा महाराजा जो भी शासक होता था उसको राजस्व देना पड़ता था। तो जो जमीन से, खेत से जो भी राजस्व जाता था उसी को बोला जाता था भू राजस्व। नॉर्मली ये चीज जो है किसानों से ही ली जाती है, तो भाई किसान ही तो खेती करेगा, को, कोई और थोड़े ना करेगा। तो किसान ही जो है भू राजस्व दिया करते थे। और अधिकांश राजा महाराजा या फिर बादशाह हो, कोई भी हो, उनकी आय का प्रमुख स्रोत हमेशा से ही भू राजस्व ही रहा है। मतलब कि जो किसान जो उत्पादन करते थे उसमें से कुछ हिस्सा जो है राजा महाराजा बादशाह जो भी है हमारे भारत में जिन्होंने भी शासन किया, भारत के बाहर के भी जो शासक थे उनकी भी आय का प्रमुख स्रोत यही भू राजस्व ही अधिकतर मामलों में होता है। उसके बाद जो है व्यापार हो गया, वाणिज्य हो गया, उद्योग, वो सब बाद में आता है, क्योंकि पहले तो व्यापार वाणिज्य उद्योग उतने ज्यादा विकसित नहीं थे। व्यापार फिर भी होता था, जो वस्तु ये लोग उत्पादित करते थे उनका व्यापार होता था, लेकिन राज्य की आय का प्रमुख स्रोत भू राजस्व होता था। तो जब अंग्रेज भारत में आते हैं, यहाँ के शासक बन जाते हैं, तो उनकी आय का भी एक प्रमुख स्रोत भू राजस्व ही था। तो इन्होंने जो है किसानों से किस तरह से भू राजस्व वसूल करना है, इसी के लिए तीन अलग-अलग व्यवस्थाएं लागू की। स्थाई बंदोबस्त, अब देखिएगा स्थाई बंदोबस्त, वैसे इस पर मैंने एक डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है। तो स्थाई बंदोबस्त इसको किसने शुरू किया था? पहला चीज कार्नवालिस ने, काफी बार पूछा गया, किसने? कार्नवालिस ने। कार्नवालिस ने शुरू किया था, लॉर्ड कार्नवालिस, जिसका कार्यकाल 1786 से 1793 तक था। तो उसने जो है स्थाई बंदोबस्त व्यवस्था को लागू किया। इस व्यवस्था के कुछ अन्य नाम भी है, जैसे कि इस व्यवस्था में जमींदारों की महत्वपूर्ण भूमिका थी, तो इसको जमींदारी व्यवस्था भी बोला जाता है, जमींदारी व्यवस्था। इसके अलावा इसको अंग्रेजी में बोलेंगे permanent settlement. इसके अलावा इसको बोला जाता है इस्तमरारी, स्तमरारी व्यवस्था, स्तमरारी व्यवस्था आगे जोड़ लेना। इसके अलावा इसको बोला जाता है बिस्वेदारी व्यवस्था। क्या बोलते हैं? इसके अलावा एक और नाम यहां मिलता है बिस्वेदारी। ध्यान रखेंगे, बिस्वेदारी भी आपसे पूछा जा सकता है, जो कि बिल्कुल नया नाम है कई सारे लोगों के लिए, बिस्वेदारी व्यवस्था। लिख देता हूं मैं यहां बिस्वेदारी, बिस्वेदारी व्यवस्था। इसके अलावा इसका एक और नाम मिलता है मालगुजारी व्यवस्था। घबराइए नहीं, सिर्फ इसी एक व्यवस्था के इतने सारे नाम हैं, बाकी जो दो व्यवस्थाएं हैं ना, रैयतवाड़ी महालवाड़ी, उनके अन्य कोई नाम नहीं मिलते हैं। केवल स्थाई बंदोबस्त में आपको याद रखना है, चूंकि जमींदार इससे जुड़े हुए थे इसीलिए इसको जमींदारी व्यवस्था बोला गया। एक नाम स्तमरारी व्यवस्था भी मिलता है, एक नाम बिस्वेदारी व्यवस्था भी मिलता है और मालगुजारी व्यवस्था। ये सभी स्थाई बंदोबस्त को बोला जाता था। तो कॉर्नवालिस ने इसको शुरू किया। अब दूसरा चीज पूछा जाता है कि इसको कब शुरू किया गया। वैसे तो ये जो जमींदारी व्यवस्था थी इसकी शुरुआत हुई थी 1790 में। 1790 में इसको 10 वर्ष के लिए लागू किया गया जमींदारी व्यवस्था को, लेकिन सत्रह सौ तिरानबे में इसको स्थायी कर दिया गया। सत्रह सौ तिरानबे में इसको स्थायी कर दिया तो सत्रह सौ तिरानबे में ही इसको स्थायी बंदोबस्त के नाम से जाना गया। आपसे कभी पूछा जाए कि स्थायी बंदोबस्त की शुरुआत कब हुई तो वहां आपको लगाना है सत्रह सौ तिरानबे। अब हम लोग बात करते हैं कि भाई ये स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था किस तरह की थी। तो स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था तो इसमें क्या था, स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था में देखिए, इस व्यवस्था के लागू होने से पहले अंग्रेजों के समक्ष अर्थात ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के समक्ष कुछ समस्याएं थी। समस्या नंबर एक ये था कि जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है वो किसके साथ करार करे, मतलब कि वो क्या सीधे किसानों से टैक्स कलेक्ट करे या फिर बीच में कोई दलाल हो, ये एक समस्या थी। दूसरी समस्या ये थी कि कितने समय के लिए किया जाए, मतलब कि आ, कुछ सीमित समय के लिए करना है या फिर स्थायी करना है, ये था। दूसरा ये, तीसरा ये था कि इसमें सरकार की कितनी आ, मतलब कितना हिस्सा होगा, मतलब सरकार जो है कितना हिस्सा लेगा राजस्व के रूप में। तो ये तीन समस्याएं थी। तो जो पहली समस्या थी कि सरकार जो है किसके साथ बंदोबस्त करे, किसान या बीच में कोई दलाल, तो यहां पर क्या किया गया, ये जो जमींदार हैं इनको बना दिया गया भूमि का मालिक। मतलब कि उस समय ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के क्षेत्र में जो भी अधिकार क्षेत्र था सत्रह सौ तिरानबे में, बंगाल था इनके पास, बिहार, उड़ीसा, असम, बांग्लादेश पूरा इनके अधिकार में था। इसके अलावा कुछ मद्रास के आसपास के कुछ क्षेत्र, बंबई के आसपास के कुछ क्षेत्र इनके अधिकार में थे। और ये क्षेत्र थे। तो अंग्रेजों ने क्या किया, इस जो स्पेशली बंगाल, बिहार, उड़ीसा की जो भूमि है उसका मालिक बना दिया जमींदारों को। सभी भूमि का नहीं, जो खेती लायक जिसमें भू राजस्व वसूल किया जाएगा ना, उस तरह की तमाम भूमि का स्वामी बना दिया गया जमींदार। अब जमींदार हल बैल लेकर के खेत में हल जोतने तो नहीं जाएगा ना, तो कौन जोतेगा हल? किसान जोतेगा। तो जो किसान है जो असल में खेती करेगा, असल में खेत की जुताई करेगा, इससे जो है भूमि का मालिकाना हक छीन लिया गया किसान से, और किसको बना दिया गया भूमि का मालिक? जमींदार को। और किसान जो है भूमि का किराएदार बनकर के रह गया। देखिए क्या था, अंग्रेजों ने जमींदार को भूमि का स्वामी बना दिया गया। अब चूंकि जमींदार भूमि का स्वामी है तो जमींदार जो है किसानों को जमीन किराए पर देगा और किसान उसमें खेती करेंगे और खेती करने के बदले जमींदार को किराया देंगे। अब जो जमींदार को जो किराया मिलेगा, उसके पास जितने भी खेत है, जितने भी किसानों से वो काम करवाएगा, उनसे उसको जो भी किराया मिलेगा उसमें से वो जो है दस बटा ग्यारह भाग, दस बटा ग्यारह भाग ये जो है वो दे देगा अंग्रेजों को। दस बटा ग्यारह भाग अंग्रेजों को दे देगा और खुद रखेगा एक बटा ग्यारह भाग। तो ये जो है इतना जो है वो राजस्व अंग्रेजों को मिलता था, दस बटा ग्यारह भाग। अब यहां पर मैंने बोला कि जो जमींदार है वो किसानों को खेत देगा किराए में, किराया में देगा, तो किराया कितना होगा, किराया कितना लिया जाएगा, तो ये कौन डिसाइड करेगा? जमींदार के ऊपर छोड़ दिया गया कि जमींदार जो कि उस भूमि का मालिक है, उस जमीन का मालिक है, खेत का मालिक है, वो जाने वो किसान से कितना किराया लेगा। अंग्रेजों ने ये बोल दिया। तो अब जो है जमींदार वो जितना चाहे उतना किराया ले सकता है ना किसानों से। तो इससे क्या हुआ, इस वाली व्यवस्था से किसानों का भयंकर शोषण हुआ। जमींदार जितना चाहे उतना किराया ले लेता था, अंग्रेजों को तो अपने इससे मतलब था दस बटा ग्यारह भाग से, और एक बटा ग्यारह भाग जो है जमींदार अपने पास रखता था, इनसे जितना भी वसूलता था उसमें से। तो इस टाइप की कुछ ये व्यवस्था थी। तो यहां पर जो है जमींदार से व्यवस्था किया गया और ये जो व्यवस्था थी स्थायी थी। शुरुआत में 1790 में 10 वर्ष के लिए लाया गया था, लेकिन 1793 में इसको स्थायी कर दिया गया, परमानेंट कर दिया गया। और सरकार का हिस्सा कितना होगा, दस बटा ग्यारह, जितना भी वसूला जाएगा उसमें से दस बटा ग्यारह जो है सरकार को मिलेगा, बाकी सब जमींदार का। तो ये चीज था। अच्छा, इसमें जो किसान थे, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, किराया जो है मनमानी होगा जमींदार का। इसके अलावा जो जमींदार है वो चाहे किसी किसान को जमीन किराए पर दे या न दे, ये उसके विवेक पर निर्भर करता था। मतलब मान लो कि जमींदार का किसी किसान के साथ झगड़ा हो गया, कुछ भी मनमुटाव हो गया, किसी किसान को वो पसंद नहीं कर रहा है, तो वो उस किसान को जमीन ही नहीं देगा। तो ऐसे में उस किसान को अपना गांव छोड़ करके दूसरे जमींदार के पास जाना पड़ेगा कि भैया हमको खेत दो, हमको खेती करना है, क्योंकि किसान खेती नहीं करेगा तो खाएगा क्या। तो ये चीज था। इसके अलावा जो किसान लगातार किराया दे करके जमींदार की खेतों में काम किया करते थे, तो उन किसानों को हमेशा ये डर भी सताता रहता था कि कब उनसे उनका खेत छीन लिया जाएगा, मतलब उनका तो है नहीं, वैसे किराया दे रहे हैं ना, तो उसमें से कब उनको बेदखल कर दिया जाएगा, तो ये भय भी लगातार किसानों को बना रहता था। तो ये चीज था। अच्छा, अब ये जो जमींदार हैं, जैसा कि मैंने बोला कि जमींदार जो है भूमि का स्वामी बना दिया गया, ये तब तक भूमि का स्वामी होगा जब तक ये अंग्रेजों को उनका हिस्सा टाइम पर देता रहेगा। अगर जब कभी भी जमींदार अंग्रेजों को उनका हिस्सा, ये जो दस बटा ग्यारह भाग है ना, मतलब कि जमींदार जब समय पर अंग्रेजों को लगान नहीं चुकाएगा तो वैसे में इसकी जमींदारी का कुछ भाग नीलाम कर दिया जाएगा, बेच दिया जाएगा और अंग्रेज जो है उससे अपना लगान प्राप्त करेंगे, या फिर उसकी जमींदारी छीनी भी जा सकती है अगर वो टाइम पर लगान नहीं अदा करता है तो। मतलब जमींदार के लिए भी यहाँ पर समस्याएं थी, लेकिन जमींदार जो है अपनी समस्या का निराकरण निराकरण कैसे करता था? किसानों से अधिक से अधिक किराया वसूल करके। जमींदारी व्यवस्था या फिर स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था में ना एक नियम है, सूर्यास्त का नियम। सूर्यास्त का नियम क्या था ये सूर्यास्त का नियम? तो आपसे पूछा जा सकता है कि सूर्यास्त का नियम किससे संबंधित है। तो देखिएगा सूर्यास्त का नियम, इसमें क्या था कि जो जमींदार हैं उनको एक नियत तिथि दी जाती थी, एक निश्चित तिथि दी जाती थी कि इतने समय तक आपको जो है लगान जमा करना है, और उस तिथि के सूर्यास्त तक, सूर्यास्त मतलब सनसेट, सनसेट, जब सूर्य सूरज डूबता है ना शाम का समय, तो जमींदार को एक निश्चित तिथि के सूर्यास्त तक भू राजस्व जमा कराना होता था। अगर वो उस समय तक भू राजस्व अदा नहीं कर पाता था तब जो है उसकी जमींदारी का कुछ हिस्सा नीलाम कर दिया जाता था या पूरी जमींदारी भी उससे छीन ली जाती थी। तो ये क्या था? भू स्थाई बंदोबस्त। अच्छा, यहां एक और चीज ध्यान रखेंगे कि यहां पर जो है जो अंग्रेज, ब्रिटिश, ये मान लो आपके अंग्रेज, तो ये जो अंग्रेज हैं और ये किसान, तो इनके बीच में सीधा संपर्क नहीं होता था। यहां पर इस व्यवस्था में इनके बीच जो है सीधा संपर्क नहीं होता था। अंग्रेज किसके माध्यम से किसानों तक पहुंच रहे हैं? तो ये जमींदारों के माध्यम से। मतलब कि जो जम, अंग्रेज हैं जमींदारों को बोल दिए कि भैया तुम किसानों से पैसा लेके हमको दो, तो जमींदार जो है किसान से पैसा ले रहा है और अंग्रेजों को दे रहा है। तो यहां पर जो है सरकार, चूंकि अंग्रेजी सरकार है ना, तो सरकार का किसानों से सीधा संपर्क नहीं हो रहा है। तो यहां पर जो है अंग्रेजों को पता ही नहीं था कि किसानों की क्या हालत हो रही है। वैसे उनको पता रहा होगा, लेकिन एक जो होता है ना सरकार, जैसे मान के चलो किसी सरकारी कार्यालय के सामने कोई स्कूल है, लेकिन उसका दायित्व तो उसको बनता है देखना, लेकिन वो उसको नहीं देखेगा जब तक ऑर्डर नहीं आएगा कि उस स्कूल का दौरा करो इस टाइप से। तो ये चीज तो सरकार को पता ही नहीं कि किसान की क्या हालत है। तो ये स्थायी बंदोबस्त, इसके संबंध में सारा कुछ याद रखिएगा।